इस वीडियो में हम जैसे कल कल class 11th biology का हम आ, कुछ MCQ लाए थे, वैसे ही आज biology का यानी चैप्टर कोशिका यानी सेल का MCQ करेंगे, ठीक है। तो हमारे पास क्वेश्चन क्या है कि सबसे मनुष्य के शरीर में तंत्रिका कोशिका होती है, क्या होती है? सबसे छोटी कोशिका, सबसे छोटी कोशिका अनियमित कोशिका, सबसे बड़ी कोशिका एक गोल कोशिका। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा सबसे बड़ी कोशिका। मनुष्य के शरीर में जो तंत्रिका कोशिका होता है वो सबसे बड़ी कोशिका होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक प्रारूपिक कोशिका के अंतर्गत है केवल साइटोसोम, कोशि कोशिका एवं केंद्रक, कोशिका झिल्ली एवं केंद्रक, ये साइटोसोम एवं एवं केंद्रक। तो इसका जो इसका जो करेक्ट आंसर होगा, इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, साइटोसोम एवं केंद्रक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सेंट्रोसोम विशेष रूप से भाग लेता है कोशिका द्रव के निर्माण में, केंद्रक विभाजन में, कोशिका विभाजन में या फिर कोशिकांगों के निर्माण में। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा, इसका करेक्ट तो क्वेश्चन नंबर तीन का जो करेक्ट आंसर होगा, क्वेश्चन नंबर तीन का करेक्ट आंसर होगा कोशिका विभाजन में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कोशिका यांत्रिक सहायता प्रदान करता है या पाता है गोल्जी से, केंद्रक से या फिर केंद्रिका से या अंतर्द्रव्य जालिका से। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा अंतर्द्रव्य जालिका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोशिका यांत्रिक, ये तो हो गया, सेवेंटी एस राइबोसोम पाया जाता है यूकैरियोट में, प्रोकैरियोट में, सभी जीवों में या सिर्फ जंतुओं में। तो ये पाया जाता है प्रोकैरियोट में। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रोकैरियोट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, रंगीन लवक को कहा जाता है ल्यूकोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट या कैरोटीन। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो क्रोमोप्लास्ट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ग्रेनस पाया जाता है किसमें? ग्रेनस पाया जाता है राइबोसोम में, क्लोरोप्लास्ट में, माइटोकॉन्ड्रिया में या केंद्रक में। तो जो ग्रेनस है वो पाया, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा क्रोल क्लोरोप्लास्ट में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गोल्जी नहीं पाया जाता है यकृत कोशिका में या श्रवण कोशिका में या स्तनी की लाल रुधिर कण में या अग्नाशय कोशिका में। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा अग्नाशय कोशिका में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गोल्जी का कार्य क्या होता है? पाचन, श्वसन, पोषण, कोशिका स्राव। तो जो गोल्जी का कार्य होता है, तो जो गोल्जी का कार्य होता है वो होता है कोशिका स्राव, ठीक है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कोशिका स्राव। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि किनेटोकोर संबंध होते हैं गोल्जी के साथ या फिर माइटोकॉन्ड्रिया के साथ या फिर सेंट्रियोल के साथ या फिर क्रोमोसोम के साथ। तो इसका करेक्ट आंसर होगा क्रोमोसोम के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्लाज्मा झिल्ली को बनाता है प्रोटीन, प्लाज्मा झिल्ली को बनाता है प्रोटीन या फिर सेलुलोज या फिर वसा या लिपोप्रोटीन। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा, तो जो इलेवन नंबर का क्वेश्चन है उसका जो आंसर होगा वो होगा लिपोप्रोटीन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि प्रोटीन संश्लेषण से संबंध है केंद्रक, राइबोसोम, क्रोमोटिन और कोशिका झिल्ली। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा राइबोसोम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास सेंट्रोमियर का कार्य होता है क्रोमोसोम, क्रोमोसोम या फिर डीएनए प्रतिलिपिकरण या फिर क्रोमोसोम प्रतिलिपिकरण या फिर डीएनए प्रतिलिपिकरण या क्रोमोसोम की गति या फिर आरएनए का निर्माण। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा, तो थर्टीन नंबर का क्वेश्चन हो जाएगा, एक क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा क्रोमोसोम की गति, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इलेक्ट्रॉन तंत्र के लिए अंगक होते हैं गोल्जी, माइटोकॉन्ड्रिया या फिर लाइसोसोम या फिर केंद्रक। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा केंद्रक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्रोमोसोम के अंतिम सिरा को कहते हैं क्रोमोमियर, सेंट्रोमियर या टीलोमियर या माइक्रोमीटर। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा टीलोमियर, ठीक है, इसका करेक्ट आंसर टीलोमियर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, केंद्रक, केंद्रक झिल्ली एवं माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता है शुक्राणु कोशिका में या स्पंज कोशिका में या बैक्टीरिया में या प्रोटोजोआ में। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा बैक्टीरिया में, ठीक है, इसका करेक्ट आंसर बैक्टीरिया होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास कि अंतर्द्रव्य जालिका केंद्र है श्वसन का, पाचन का या वसा संश्लेषण का या प्रोटीन संश्लेषण का। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा प्रोटीन संश्लेषण का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक पॉलीसोम किसके ग्रुप का बना होता है, कोशिकाओं या राइबोसोम या लाइसोसोम या माइटोकॉन्ड्रिया। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित किसकी अनुपस्थिति से पादप कोशिका जंतु कोशिका से भिन्न होता है, माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम, सेंट्रियोल या अंतर्द्रव्य जालिका। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारे पास सेंट्रियोल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। लाइसोसोम में जमा क्या रहता है? तो लाइसोसोम में जमा क्या, ग्लाइकोप्रोटीन्स या वसा या फिर आरएनए या फिर पाचक एंजाइम। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पाचक एंजाइम। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है माइटोकॉन्ड्रिया संबंध है एडीपी के निर्माण से, एटीपी के निर्माण से, ग्लूकोज के निर्माण से या अंगकों के पाचन से। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा एटीपी के निर्माण से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पॉलीसोम है डीएनए प्लस आरएनए या डीएनए प्लस राइबोसोम या राइबोसोम प्लस एमआरएनए या फिर राइबोसोम प्लस टीआरएनए। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा राइबोसोम प्लस एमआरएनए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जीवित कोशिका के भीतर ऊर्जा स्रोत है माइटोकॉन्ड्रिया, ऑक्सीजोम या फिर डाइनिन या फिर एटीपी। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है तरल मोजाइक मॉडल मत को प्रस्तुत किया सीगर एवं निकोलसन, सिंगर एवं रॉबर्टसन या रॉबर्टसन एवं डेविसन या डेविसन एवं सिंगर सिगर। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा सिगर एवं निकोलसन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कोशिका भित्ति पाई जाती है जंतु कोशिका में, अमीबा में, युगलिना में या फिर पादप कोशिका में। तो इसका जो करेक्ट हो जा, आंसर हो जाएगा पादप कोशिका में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अवर्णी लवक का मुख्य कार्य होता है क्या? प्रकाश संश्लेषण करना या फिर खाद्य पदार्थों का संचय करना या फिर परागण में सहायता करना या फिर उत्सर्जन करना। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो होगा खाद्य पदार्थों का संचय करना। ठीक है, तो इस वीडियो में बस इतना तक ही। अब अगले वीडियो में, इस वीडियो में बस इतना तक ही। अगले वीडियो में और biology के क्वेश्चन कवर करेंगे हम लोग। ठीक है, thank you for watching this video.